पूर्वी दिल्ली में शकरपुर रोड पर रस्थित है योगमाया जयोतिशकेंद्र। इस सड़क से गुजरने वाले हर व्यक्ति की नजर सहसा इस बोड पर जरूर पढ़ती है। और इसे देख कर यह एसांस हो जाता है कि अवश्य ही परमात्मा की क्रपाप्राप्त कोई मनुश्य लोगों की समस्याओं को हल करने का प्रयास कर रहा है। इसे नवक्रह हमारे जीवन को प्रभावित करते हैं। कदम दर कदम आगे भढ़ाते हुए हर व्यक्ति को परमात्मा की शक्ति का एहसास हो जाता है और उसकी आस्था इश्वर में पढ़ जाती है। जो भी यहां आता है मन वान्चित फल पाकर जाता है। जोगी राजी उपस्तित हैं। लोगों की समस्याओं के समधान के लिए योगी राजी ने घर बैठे यंत्रों की स्थापना की सीडी श्रंकला बत तरीके से आम लोगों के लिए निकाली है। जिससे आप घर बैठे बिना किसी खर्च के इन यंत्रों को अपने घर या कारले में स्थापित कर जीवन में सुख वे शान्ती ला सकते हैं। सर्वेशाम स्वस्थिर भवतू सर्वेशाम शांतिर भवतू सर्वेशाम पूरं भवतू सर्वेशाम पूरं भवतू नमस्कार दर्शको एक बर फिर आपका स्वागत है हमारे इस कारेकरम आध्यात्मी की ओर में इस कारेकरम में पंडित योगी राजजी वैदिक विधियों द्वारा विभिन यंत्रों को सिद्ध्र कर सथापत करना बताते हैं जिसके द्वारा आप घर बैठे बिना किसी खर्च के इन यंत्रों को अपने घर या ऑफिस में स्थापत कर सकते हैं दर्शकु जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मा सरस्वती विद्याखी देवी हैं और विद्याखी देवी से ज्यान प्राप्ति के लिए सरस्वती यंत्र को अति उत्तम माना गया है आपके बच्चों की पढ़ाई में सफलता प्राप्टि के लिए या उनके पढ़ाई में मन न तिकने जैसी समस्या से मुगती पाने के लिए आज पंडिक जी आपको सरस्वती यंत्र को जब द्वारा सुधिकर्ना बताने जा रही है इस यंत्र को सिद्ध करने के लिए आपको जिस सामगरी की आवशक्ता होगी वह इस प्रकार है सरस्वती यंत्र 108 दाने की रुद्राक्ष की माला जिसके सुमेरू पर गणेश रुद्राक्ष लगा हो केसर चंदन और गंगाधारी सामगरी युक्त तिलक रक्षा सूत्र यानी के मौली, कुशा आसन, दूप वे माचस, गंगाजल और पूल यदि आपके पास इनमें से कोई सामान उपलब्ध ना हो तो इस सामान की लिस्ट आप अंडित्योगी राजजी के केंद्र से पत्र द्वारा भी मंगवा सकते हैं हमारा पता है इस यंत्र को पूर्ण सिद्ध करने के लिए अब आपको छीक वैसा ही करते जाना है जैसा की पंडित्जी करेंगे समसे पहले पूरूप दिशा के तरव मुख करके कुशा आसन पर इस प्रकार से बैठ दे स्रस्वति यंत्र को सिद्ध करने के लिए आपने बताईवी समगरी तयार कर ली होगी अब गंगा जल से समगरी को स्रस्वति यंत्र को और अपने आपको इस प्रकार से शोद करेंगे ओम पवित्रा पवित्रो वा सर्वा वस्थान कतो वपिवा यस्मृत्य पंडरी काच्छं सवाभ्यांत रावसुचे ओम केश्वाय नमा ओम अधवाय नमा ओम नारणाय नमा ओम गुविंधाय नमो नमा अब गनेर जी का ध्यान कीजिगे स्टिन निंद्रो भृत सर्वा, स्टिन पूका, विश्वीदा, स्टिन स्था रिच्छो अरिष्ट नेंी, स्टिनौ प्रेहस्पति रधातु, प्रग्डश्वा मारुता प्रिष्टी मातरा सुभाम जावानो ब्रद देशु जागे माया अग्ने जीवा मानमा सुर्य चक्ष सो विश्वेनो देवा हो शाग मन्ने बत्रम करणे पे शुवियां देवा बत्रम पक्षे मांच विज जत्रा इर्थै रंगे स्तुष्टवागं सस्तनुगरप्य सेमें द्योईतं जदायो ओम दो ओ सांती प्रतवी सांती रापा सांती ओम दया सांती वानत्पत्या सांती ओम ब्रह्म सांती सल्वगुम सांती ओम सांती सांती सुख सांती रभवतू स्रीमत्मा गणा दीपतै नमा अब धूप जिलाएं और सवस्वति जंतर को गनेजी को और समगरी को इस प्रकार से दिखाएं ओम करपूर गोरं करुणावतारं संसार सारं बुझे गेंट्रहारं सदा वसंतं मृद्यार बिंदे भवं भवानी सैतं नमाई आरातिक्यं समर्खयामी अब स्रस्वति जंतर पर रच्छा सुत्र यानि मौली को इस प्रकार से पांगें एन बद्धो बली राजा दान्युएंट्रो महावदा अब जंतर पर उसका नाम लिखती जिए जिसके लिए ये जंतर बनाना है अगर अपने लिए बनाना है तो अपना नाम लिखती जिए अब जंतर पर इस प्रकार से पीका लगाएंगे नमो ब्रमंड देवाय गो ब्रमंड महावदा जगत्तिताय किष्णाय गोविंदाय नमो नमा अब जंतर को इस प्रकार से पकड़ने और अपने गुरू का ध्यान गेजिए गुरूर प्रम्भा गुरूर विष्णौ गुरूर देवो महेश्वराः गुरूर शाक्षात परंब्रम्भा तस्मै से गुरूर नमा इसी प्रकार बैठे रहे हैं देवी स्रस्वती जी का ध्यान करते रहे हैं यदि यह महामारतर आपको आता है तो पंड़े जी के साथ साथ आप भी इसको 108 बार जबें या पिर पंड़े जी के वो खार्भिन से सुन्ने मातर से ही आप लाग उठा सकते हैं प्रते एक मंतर के बाद आपके हाथ में पकड़े इस यंतर को एक बार फूक दें एक फूक के साथ आपका यह यंतर एक बार अभी मंतरित हो जाएगा ओम एम सरस्वते नमहा नमस्ते सार्दे देवी सरस्वती मनिप्रदे वेस्ट्वं तम्मं जीवागे सर्व विद्या प्रदाभव ओम एम सरस्वते नमहा नमस्ते सार्दे देवी सरस्वती मनिप्रदे वेस्ट्वं तम्मं जीवागे सर्व विद्या प्रदाभव ओम एम सरस्वतै नमः नमस्ते सारदे देवी सरस्वती मनिप्रदे वेस्ट्वं तम्मं जिवागे सर्व विद्या प्रदाभव इस यंत्र को पूर्ण सिद्ध करने के लिए बार बार इस जब में भाग लें प्रति दिन इसके दर्शन करें और माथा टेके देवी सरस्वती द्वारा आपकी सभी मनों का हुणाए पूर्ण होंगे दर्शकों सरस्वती मा की अनुकंपा प्राफ्ट करने के लिए शीग्रेही इस यंत्र को जब द्वारा सिद्ध कीजिए अपने अगले अंकों में हम अन्य यंत्रों को सिद्ध करना भी बताएंगे आपकी जोतिश या वास्तु से संबंधित किसी भी समस्या या कंसल्टेंसी के लिए आप हमें इस पते पर संपर्ट कर सकते हैं हमारा पता है योग माया जियोतिश केंद्र डबलू ए एक सुसत्रा शकरपूर दिल्ली बानवे मुबाइल नंबर तिरानवे दस बीस दस बीस सरस्वतिमा सदैव आपके ज्ञान वबुद्धी में वृध्धी करे इसी मनो कामना के साथ हम आपसे विदा लेते हैं जै मातादी